तो हेलो गाइस, need top पर आपका स्वागत है और आज भी मेरे पास बहुत सारे न्यूज़ है पूरी यूट्यूब कम्युनिटी से। तो इसी तरह रेगुलर अपडेट रहने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं यूट्यूब के बारे में। तो utsav techie करके एक यूट्यूबर है, तो उसने रिसेंटली ट्विटर पर एक पोस्ट करा है जहां पर आप देख सकते हो एक घंटे का यूट्यूब एड्स दिखा रहा है। तो क्या यूट्यूब पर अब एक घंटे का एड भी देखने को मिलेगा? तो यहाँ पर उसने बोला है one hour of ad on YouTube. तो उसको जो यूट्यूब ने रिप्लाई करा है इतने समय का ऐड आएगा, लेकिन आप उसको स्किप भी कर सकते हो और नॉन स्किपेबल में पंद्रह से बीस सेकंड का ही ऐड आएगा। तो चलिए इसके बाद हम बात कर लेते हैं ronaldo और ishowspeed के बारे में। तो क्या ishowspeed ronaldo से मिल पाएगा? तो बेसिकली ishowspeed ने ronaldo की new club Al Nassr F C को मैसेज किया था इंस्टाग्राम पर और उनकी तरफ से रिप्लाई भी आ गया। आप देखिए,
About a six. Oh! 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 I'm getting signed! I'm getting signed! Me and Ronaldo playing together. Me and Ronaldo playing together in Saudi Arabia. Allahu Akbar! Oh my goodness, y'all. Oh my goodness, wallahi, bro. This is really happening, dog. Oh my goodness, this is really happening, bro. I gotta go now, bro. I have to go now, chat. I have to go.
तो आपने देख लिया उनके तरफ से रिप्लाई आया है we will be happy to have you करके। तो जैसे रिप्लाई वगैरह आ रहा है उसके वजह से इन फ्यूचर वो ronaldo से मिल भी सकता है। ऑल्सो ronaldo भी सऊदी अरबिया पहुंच गए हैं। और गाइस ishowspeed ने जब बहुत सारे फुटबॉलर्स को मैसेज कर रहे थे तो तभी उसके चैटिंग में किसी ने बोला virat kohli को भी मैसेज करो, तो उन्होंने क्या टेक्स्ट किया आप देखिए।
Virat Kohli? Hey, yo, chat, what club he play for? Ooh, Virat Kohli. Virat Kohli. Hey, Virat Kohli, the young legend from all the way from India. Aditi me yaka doopy doopy tapata. Ring ding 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 ding. My man's, bro. You are the cricket legend, bro. I love how the way you throw them balls all the way from out of bounds and score a goal. The cricket legend. You're the GOAT. Please text me back, bro. I'm a huge fan, bro. I might die tomorrow, bro. I, I really appreciate the text back, bro. Please. Love you, man.
और फिर उसके बाद हम बात कर लेते हैं amit bhadana के बारे में। तो amit bhadana के बारे में manoj dey ने इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी दिया है जहां पर उन्होंने बोला है वो भी क्या दिन थे जब amit bhadana के एक दिन में बीस मिलियन क्रॉस हो जाता था। वीडियो बनाऊं क्या why Amit Bhadana channel down. और अभी आप यहाँ पर देख सकते हो एक दिन में बाईस लाख व्यूज आ रहा है। तो चलिए उसके बाद हम बात कर लेते हैं super khalsa के बारे में। तो super khalsa ने अभी एक और वीडियो डाला है जहाँ पर crazy xyz को एक्सपोज करा है। और आपको पता ही होगा lakshay choudhary ने भी crazy xyz को एक्सपोज किए थे। तो super khalsa ने इन सभी के ऊपर बात करते हुए क्या कहे आप देख लो।
Crazy xyz Amit भाई नाकाम रहे हैं मुझे रिप्लाई करने में, तो मैंने उनसे सिर्फ छोटा सा एक ही चैलेंज किया था मैंने उनको कि भाई जो अगर आप सच बोल रहे हो तो कम से कम अपना हाथ तो दिखा दो।
जहां पे आपको सांप ने काटा है। तो वो अभी तक कोई वीडियो बना के नहीं आई है, तीन चार दिन से लगातार टाइम हो चुका हुआ है, कुछ भी रिप्लाई नहीं आया है, क्योंकि अमित भाई को भी खुद पता चल चुका हुआ है कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। उन्हीं में से एक यूट्यूबर है lakshay choudhary करके उसका नाम है, उसने भी यही बात कही है ट्वीट करते हुए। उसने ये साफ कहा है कि इस चीज को क्लिक बेट की तरह यूज किया गया है जो पिक्चर लगाई थी। इवन कि मुझे बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबरों के comment आए कि भाई आप, आपकी जो आप वीडियो देखने के बाद हम जब crazy xyz के पास गए, उसके चैनल के ऊपर जब हमने comment किया तो हमारे comment को भी डिलीट किया जा रहा है। अगर कोई उनसे इंस्टाग्राम पे मैसेज करता है तो उनको ब्लॉक किया जा रहा है। आपने जो वीडियो बनाई है उसको प्लीज आप डिलीट कर दीजिए। छोटे छोटे बच्चों को भाई ऐसे बेवकूफ नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि देखो इतने छोटे छोटे बच्चे हैं जो आपको फॉलो करते हैं, उन्होंने ही मिलके आपको करोड़ों में आपके सब्सक्राइबर किए हैं। तो प्लीज भाई आप अपनी वो वीडियो को डिलीट करके माफी मांग लीजिए सभी से कि भाई मैंने जो गलती की है आज के बाद मैं ऐसी गलती नहीं करूंगा।
और फिर उसके बाद हम बात कर लेते हैं fukra insaan के बारे में। तो fukra insaan का जो सेकंड चैनल है fukra insaan लाइव करके, तो इस चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया था जहां पर दो copyright claim and age restricted और पार्शियली ब्लॉक्ड हो चुका है, मतलब कि उसको जो तीनों चीज एक साथ लग गई है। और गाइस पार्शियली ब्लॉक्ड मतलब कुछ कंट्रीज में वो वीडियो अवेलेबल नहीं होगा। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।